Hi guys, Deep Electronics lab में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हमारे S M P S power supply के अंदर जो MOSFET को इस्तेमाल किया जाता है four N sixty, five N sixty, seven N sixty, इस तरीके से जो MOSFET को इस्तेमाल किया जाता है लगभग हर एक S M P S power supply के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। तो हमारा ये जो MOSFET है बहुत ही ख़राब होता है और ख़राब होने के बाद अगर सेम नंबर का MOSFET हम उस S M P S power supply के अंदर लगा देता हूँ फिर भी वो ठीक नहीं होता है पावर सप्लाई। तो ऐसे में हमें एक ट्रिक को अप्लाई करना पड़ता है और वो ट्रिक क्या है आपको इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। उसके साथ ही साथ अगर आपके S M P S power supply के अंदर इस तरीके से कोई MOSFET लगा हुआ है और वो MOSFET ख़राब हो चुका है तो उसके जगह पे आप कौन सा equivalent MOSFET को आप लगा सकते हो वो भी आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको ये जानकारी लेना होगा कि हमारा ये जो MOSFET है ये सेम टाइप का MOSFET अलग अलग पावर सप्लाई के अंदर अलग अलग नंबर का होता है। मान लीजिए कोई भी S M P S power supply के अंदर हमारा फोर एन सिक्सटी का MOSFET लगा हुआ है, किसी किसी पावर सप्लाई के अंदर फोर एन सिक्सटी फाइव है, उसी तरीके से five N sixty, five N sixty five, six N sixty, six N sixty five, इस तरीके से हमारा twelve N sixty and twelve N sixty five तक MOSFET को इस्तेमाल किया जाता है। तो हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि ये जो फाइव एन सिक्सटी या सिक्स एन सिक्सटी या फोर एन सिक्सटी जो भी लिखा हुआ है हमारे MOSFET के अंदर, इसका मतलब क्या होता है। इसका मतलब यही होता है दोस्तों, इसका काम करने का एम्पियर यानी कि काम करने का जो करंट रेटिंग है वो कितना है। अगर मान लीजिए किसी भी एस एम पी एस के अंदर फोर एन सिक्सटी नंबर का MOSFET लगा हुआ है, इसका मतलब हमारा ये जो पावर सप्लाई है वो चार एम्पेयर तक काम कर सकता है, यानी इसका जो काम करने का क्षमता है वो चार एम्पेयर तक ही है। तो उस जगह पे आप थ्री एम्पेयर का या थ्री एन सिक्सटी नंबर पर MOSFET आप नहीं लगा सकते हो। चाहे तो आप इसका ऊपर का फोर एम्पेयर से ज़्यादा जो फाइव एम्पेयर सिक्स एम्पेयर लगा सकते हो, लेकिन इससे कम एम्पेयर का नहीं लगा सकते हो। ठीक है, उसी प्रकार से हमारे बहुत सारे S M P S power supply के अंदर सिक्स एन सिक्सटी होता है, फाइव एन सिक्सटी होता है। तो उसी प्रकार से अगर एट एन सिक्सटी लगा हुआ है इसका मतलब वो हमारा पावर सप्लाई एट एम्पेयर तक काम कर सकता है। तो जब हमारे किसी भी पावर सप्लाई के अंदर इस तरीके का MOSFET खराब हो जाता है और ख़राब होने के बाद सेम नंबर का MOSFET अगर हम उस पावर सप्लाई के अंदर लगा भी देता हूँ वो भी ठीक नहीं होता, यानी कि लगाने के बाद भी वो ख़राब रह जाता है और हमें आउटपुट नहीं मिलता है। वो क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों जब भी हमारे कोई भी पावर सप्लाई के अंदर ये MOSFET ख़राब हो जाता है उसके साथ साथ जो रेगुलेटिंग सेक्शन होता है वो भी ख़राब हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये जो एल ई डी टी वी का मदरबोर्ड है ये ख़राब हो चुका था। इसके अंदर ये यहाँ पे एक सिक्स एंड सिक्सटी नंबर का MOSFET लगा हुआ था। इस जगह पे हमने यूनिवर्सल एस टी आर लगा के ठीक करा हूँ। तो जब इसका MOSFET ख़राब हुआ था तो मैंने सेम नंबर का MOSFET लगा दिया था और मैंने पहले भी कई बार कर चुका था, लेकिन ये ठीक नहीं होता है।
क्योंकि इसके जगह पे एक रेगुलेटिंग सेक्शन होता है और छोटा सा एक सिक्स पिन का आई सी यहाँ पे लगा होता है। जब हमारा ये MOSFET खराब होता है उसके साथ ही साथ हमारा रेगुलेटिंग जो सेक्शन का आई सी होता है छोटा सा सिक्स पिन का, वो भी खराब हो जाता है। जिसके बाद हम अगर इसका नया वाला लगा देंगे फिर भी ये रेडी नहीं होता है हमारा कोई भी पावर सप्लाई। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए बहुत सारे लोग पाँच चौबीस मॉड्यूल को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं देखता हूँ कि इस पावर सप्लाई का टाइप कैसा है। उसके बाद हम लोग क्या करता हूँ, ये जो एक universal S T R market में मिलती है जिसका नंबर है फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर. ये यूनिवर्सल एस टी आर आप किसी भी जगह पे लगा सकते हो जहाँ पे इस तरीके का MOSFET लगा हुआ है। मैं क्या कहा, फोर एन सिक्सटी से लेकर ट्वेल्व एन सिक्सटी तक कोई भी MOSFET अगर आपके S M P S power supply के अंदर लगा हुआ है तो आप उस जगह पे इस एस टी आर को लगा सकते हो। और ये एस टी आर लगाना बहुत ही मुश्किल नहीं है, जो लोग इस फील्ड में बहुत दिन से काम कर रहे हैं उनके लिए। लेकिन जो लोग नया नया इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड में आ रहे हैं या इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयरिंग फील्ड में आ रहे हैं उसके लिए थोड़ा सा दिक्कत होगी इस तरीके का ये जो हमारा यूनिवर्सल एस टी आर है इसको लगाने के लिए, क्योंकि इसको अलग से मॉडिफाई करके लगाना होता है। मैंने पिछले के वीडियो के अंदर जब इस मदरबोर्ड को रिपेयर कर रहा था उस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को विस्तार से प्रैक्टिकली दिखा के रखा हूँ कि ये हमारा यूनिवर्सल एस टी आर को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और किस तरीके से इंस्टॉल किया जाता है किसी भी S M P S power supply के अंदर। यहाँ पे देखिए, मैंने इसके अंदर इसको रिपेयर करने के लिए सेम इसी एस टी आर को मैंने इस्तेमाल करते हुए इसको मैंने रिपेयर करा हूँ। तो इसके लिए मुझे थोड़ा सा जो है मॉडिफाई करना पड़ा है। आप पीछे साइड देख सकते हो, मैंने यहाँ पे कुछ रजिस्टर्स, यहाँ पे पी एफ और यहाँ पे डायोड को लगा के इसको मॉडिफाई करके मैंने इस पावर सप्लाई सेक्शन को रेडी करा हूँ। और ये जो मॉडिफिकेशन प्रोसेस है बहुत ही सक्सेसफुल है, यानी कि बहुत दिन तक चलता है, जल्दी से ख़राब भी नहीं होता है, क्योंकि इसका जो काम करने का क्षमता है बहुत ही ज़्यादा है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर इसका जो करंट रेटिंग की अगर बात करें पचास एम्पियर तक काम करने का क्षमता इसके अंदर है। और इसके अंदर और एक खासियत है कि जब हमारा पल्स बाय पल्स करंट ऊपर और नीचे होता है उस समय इसके अंदर ओवर करंट प्रोटेक्शन और ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन का भी फीचर्स इसके अंदर डाला गया है। तो अगर हम इसकी पिन्स की बात करें तो टोटल चार पिन्स इसके अंदर है। कौन सा किसके लिए काम आता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, सबसे पहला हमारा जो पिन है एक नंबर, ये हमारा ग्राउंड के लिए है। तो दो नंबर पिन हमारा हो गया ड्रेन के लिए, यानी कि ये जो हमारा MOSFET है इस MOSFET का जो बीच वाला पिन हमारा ड्रेन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इस जगह पे हमारा ये फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर का जो दो नंबर पिन है उसको हमें ड्रेन के जगह पे लगाना होता है, इसीलिए इसका जो दो नंबर पिन है वो ड्रेन है। उसके बाद तीन नंबर पिन जो है हमारा वी सी सी के लिए, यानी कि इसको पावर देने के लिए ये तीन नंबर पिन हमारा इस्तेमाल किया जाता है। तो इसको मिनिमम पच्चीस वोल्ट हमें देना होता है। मिनिमम पच्चीस वोल्ट अगर नहीं दोगे तो ये अच्छे से काम नहीं करेगा, इसीलिए हमारे जो पंद्रह वोल्ट का जगह पे पच्चीस वोल्ट या चौबीस वोल्ट जो भी होता है वो हमें बनाना पड़ता है, तभी ये हमारा काम करता है। उसके बाद हमारा चार नंबर जो पिन है, ये पिन फीडबैक के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो हमारा ऑप्टोकपलर होता है कोई भी S M P S power supply के अंदर, उस ऑप्टोकपलर का चार नंबर पिन हमारा फीडबैक के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि हमारा आउटपुट पे लोड कितना पड़ रहा है और उस लोड के हिसाब से हमें प्राइमरी सेक्शन के अंदर काम किस तरीके से करना है, सब कुछ हमारा उस फीडबैक के जरिए होता है। इसीलिए हमारा इस चार नंबर पिन को ऑप्टोकपलर के चार नंबर पिन के साथ जुड़ना होता है, जो कि फीडबैक होता है। तो मुझे आशा है कि आपको जो है इसके बारे में पूरा जानकारी मिल चुका होगा। अगर आपको इस एस टी आर को इंस्टॉल करने का प्रैक्टिकल वीडियो चाहिए तो आप हमारे पिछले वीडियोस को देख सकते हो, जहां पे मैंने इस एस टी आर को लगा के ये मदरबोर्ड को मैंने रिपेयर करा हूँ। उस वीडियो को देख लीजिए, आपको पता लग जाएगा कि हमारा ये एस टी आर मॉड्यूल काम कैसे करता है और इसको इंस्टॉल करने का तरीका कैसा है। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, ऊपर आई बटन पर भी दे दिया हूँ। मैं एक बार फिर से आपको कहना चाहूँगा कि हमारा ये जो सारे मॉसफेट हैं four N sixty, five N sixty, six N sixty, seven N sixty, eight N sixty से लेकर ट्वेल्व एन सिक्सटी और सिक्सटी फाइव, ये जो भी जितने भी मॉसफेट है सारे मॉसफेट के जगह पर आप इस एस टी आर को लगा सकते हो। और मैं लगभग काफ़ी सारे पावर सप्लाई के अंदर इसको लगा चुका हूँ, काम बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से करता है। और ख़ास करके जो हमारा छोटे छोटे टीवीज़ होते हैं, थर्टी टू इंच टीवी हो, चौबीस इंच टीवी हो या मॉनिटर हो, उसके अंदर सबसे ज़्यादा इस तरीके का यूनिवर्सल एस टी आर को लगाता हूँ, क्योंकि इस एस टी आर को खास करके S M P S power supply को मॉडिफाई करने के लिए ही बनाया गया है। तो अभी तक आपने इसके बारे में अगर जानकारी नहीं मिला होगा कहीं से भी, तो आप इस वीडियो के ज़रिए सारे जानकारी ले सकते हो। मैंने इसको लगाने का जो डायग्राम होता है वो डायग्राम मैंने अपने वेबसाइट पर डाल के रखा हूँ कि किस तरीके से मॉडिफाई करके इस एस टी आर को किसी भी S M P S power supply के अंदर लगाया जाता है। तो उस डायग्राम को प्राप्त करने के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी जा सकते हो, हमारे इंस्टाग्राम पर भी जा सकते हो, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे इस एस टी आर को इंस्टॉल करने का सर्किट डायग्राम को। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर इसी पूरा करके और भी वीडियोस देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए और इस वीडियो को अपने सारे जगह पर शेयर कर दीजिए ताकि बाकी लोगों को भी पता चले। तो हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए wish you all the best.